नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज एक मई 2021 की जो है हिमाचल प्रदेश की आज की शाम पाँच बजे तक की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बन रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आज शाम की टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो आज की जो है शाम की पहली न्यूज़ है कि कोरोना सीएम जयराम बोले, हालात देखकर सरकार लेगी लॉकडाउन पर फैसला, ऑक्सीजन पर्याप्त। तो कोविड नाइन्टीन के बढ़ते मामलों को देखते हुए उससे निपटने के जो है प्रबंधन को लेकर गठित कमेटियों के साथ जो है मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने शनिवार को समीक्षा बैठक की। बैठक के दौरान जो है मुख्यमंत्री ने बेड क्षमता को बढ़ाने और ऑक्सीजन की आपूर्ति को जो है भविष्य में मरीजों की संख्या बढ़ने के अनुमान के अनुसार अभी से जो है सुनिश्चित रखने के लिए जरूरी कदम उठाने के लिए निर्देश दिए। बैठक के बाद सीएम ने कहा कि प्रदेश में मौजूद समय में केसों की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है, लेकिन ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं है। कहा कि जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं ताकि मरीजों को परेशानी का सामना ना करना पड़े। उन्होंने बताया कि शनिवार को ही वोकर व इंडस अस्पताल का दौरा किया गया है और वहां अतिरिक्त बेड क्षमता के लिए प्रयास जो है किए किए जा रहे हैं। इसके अलावा भी कुछ अन्य जगह बेड की व्यवस्था का के लिए जो है प्रयास किए जा रहे हैं। किसी को अनावश्यक मुनाफाखोरी नहीं करने देंगे। तो बद्दी के कुछ फार्मा उद्योगों द्वारा कच्चे माल की सप्लाई न होने और महंगे दाम पर होने से उत्पादों के दाम बढ़ने की आशंका के बीच मुख्यमंत्री ने इस मुद्दे पर जो है अपना रुख जो है साफ किया है। सीएम ने कहा कि मुश्किल दौर में किसी को भी अनावश्यक मुनाफाखोरी नहीं करने दे दी जाएगी। कहा कि अगर किसी उद्योग को दिक्कत है तो वह सरकार से संपर्क करें, हर उचित कदम उठाकर जो है मदद की जाएगी। अगली न्यूज़ आपकी आगे बताया आपका कि सोशल मीडिया नहीं तय करेगा लॉकडाउन। तो मुख्यमंत्री ने स्पष्ट किया है कि प्रदेश में कोरोना के हालात से निपटने के लिए विचार कर सभी जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं। शादियों में धाम पर प्रतिबंध और 20 लोगों की ही मौजूदगी इसका उदाहरण है। स्पष्ट किया कि कुछ लोग सोशल मीडिया पर जो है भ्रामक अफवाहें फैला रहे हैं, वह ठीक नहीं है। कहा कि अभिव्यक्ति की आज़ादी है, इसका अगर कोई दुरुपयोग किया जाएगा तो कार्रवाई की जाएगी। लॉकडाउन को लेकर कहा कि सोशल मीडिया से यह तय नहीं होगा, बल्कि सरकार हालत के हालात के अनुसार जो है फैसला लेगी। आगे बताया कि हिमाचल घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाम में बदलाव नहीं, व्यावसायिक चौंतालीस रुपये सस्ता। तो हिमाचल प्रदेश में इस माह घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाम में कोई बदलाव नहीं हुआ है। अप्रैल के रेट ही इस माह भी, भी लागू रहेंगे। घरेलू उपभोक्ताओं को होम डिलीवरी सहित नौ सौ छः रुपये चुकाने पड़ेंगे। सब्सिडी के तौर पर इकतीस दशमलव तिरासी रुपये जो है वापस मिलेंगे।
होम डिलीवरी के जो है बावन दशमलव पचास रुपये निर्धारित हैं। इस माह व्यावसायिक गैस सिलेंडर के दाम चौंतालीस दशमलव पचास रुपये सस्ते हुए हैं। मई में डिलीवरी शुल्क सहित सतारह सौ पैंतालीस दशमलव पचास रुपये देने होंगे। शनिवार से पूरे प्रदेश में गैस सिलेंडर के लिए नए दाम जो है लागू हो गए हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना हिमाचल सरकार ने एम्स से मांगे चौवन डॉक्टर, छः मेडिकल कॉलेजों में देंगे सेवाएँ। तो कोरोना की दूसरी लहर के बढ़ते प्रकोप के चलते हिमाचल प्रदेश सरकार ने बिलासपुर एम्स प्रबंधन को पत्र लिखकर संस्थान में तैनात चौवन विशेषज्ञ डॉक्टरों की मांग की है। इन विशेषज्ञों की जो है तीस जून तक प्रदेश के छः मेडिकल कॉलेजों और दो जिला अस्पतालों में अस्थायी सेवाएँ जो है ली जाएँगी। इस बारे में स्वास्थ्य विभाग के सचिव ने एम्स प्रबंधन को वीरवार को पत्र लिखा है। अब एम्स के निदेशक ही फैसला लेंगे। एम्स के उपनिदेशक को पत्र जारी कर स्पष्ट किया है कि चिकित्सकों की अस्थायी नियुक्ति आवश्यक है। अगली न्यूज़ आपकी, हिमाचल आईटीआई में भरे जाएँगे एक हज़ार पद, भर्ती और पदोन्नति नियम अधिसूचित। तो हिमाचल प्रदेश के सरकारी आईटीआई में जो है छियासठ श्रेणियों के करीब एक हज़ार पद भरने की तैयारी शुरू हो गई है। तकनीकी शिक्षा, व्यावसायिक एवं औद्योगिक प्रशिक्षण विभाग ने व्यावसायिक अनुदेशक, दस्ताकारी अनुदेशक, ट्रेड अनुदेशक के भर्ती एवं पदोन्नति नियम दो हज़ार इक्कीस को अधिसूचित जो है किया गया है। इन भर्ती एवं पदोन्नति नियमों के तहत जो है एक हज़ार पंद्रह पदों को भरा जाएगा। 18 से 45 वर्ष की आयु के लोग इस भर्ती में शामिल होने के लिए पात्र होंगे। शुक्रवार को तकनीकी शिक्षा विभाग ने भर्ती एवं पदोन्नति नियमों को राजपत्र में अधिसूचित कर दिया है। सचिव तकनीकी शिक्षा विभाग ने बताया कि हिमाचल प्रदेश में स्थित किसी स्कूल या संस्थान से जो है दसवीं और बारहवीं कक्षा की परीक्षा पास करने वाले इस भर्ती के लिए जो है पात्र होंगे। बिजली बोर्ड को चूना लगाने वाले जेई एसडीओ पर होगी एफआईआर। राज्य बिजली बोर्ड को करीब डेढ़ करोड़ का चूना लगाने वाले कनिष्ठ अभियंता और सहायक अभियंता के खिलाफ अगले सप्ताह जो है आपराधिक मामला दर्ज हो जाएगा। कुल्लू में एक निजी कंपनी को गलत तरीके से जो है बिजली कनेक्शन देने पर और बिल नहीं लेने पर जो है बोर्ड को करीब डेढ़ करोड़ का नुकसान जो है मामले में प्रबंधन ने एफआईआर दर्ज करवाने की और औपचारिकताएँ पूरी करने की करना जो है शुरू कर दिया है। अगली न्यूज़ आपकी कि सेब मंडियों में अब और नीलामी यार्ड खोलेगी हिमाचल सरकार। तो आगे बताया है कि हिमाचल में सेब सीजन से पहले सरकार मंडियों का बुनियादी ढांचा मजबूत करेगी। मंडियों में विस्तार के लिए फल नीलामी के लिए नए नीलामी यार्ड तैयार किए जाने लगे हैं। प्रदेश सरकार पहले चरण में सोलन सब्जी मंडी के समीप नए फैब्रिकेटेड ऑक्शन यार्ड बनाएगी। अभी सोलन सब्जी मंडी के अलावा समीप में ही शेडों में सीजन के समय सेब की बिक्री की जाती रही है।
अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना काल में महिलाओं ने बनाए झूमर, कलीरों को अब विदेशों में बेचने की तैयारी। तो कोरोना काल में जो है जब देश व्यापा व्यापी लॉकडाउन हुआ तो धर्मपुर के सहयोग क्षेत्र की महिलाओं को वार्ड की वर्तमान जिला परिषद वंदना गुलेरिया ने प्रोत्साहित किया। यहाँ की महिलाओं ने कलीरे और झूमर सहित कई तरह के आकर्षक शोपीस बनाकर अपने हाथों के हुनर से कमाल कर दिया। अब इन्हें विदेशों में बेचने की योजना है। अगली न्यूज़ आपकी कि बजौरा में पुलिस ने पकड़ी दो किलो चरस की खेप। तो कुल्लू पुलिस ने बजौरा चेक पोस्ट पर दो किलो चरस के साथ बजौरा के साथ लगते शोगी गाँव के दो युवकों को पकड़ा है। दोनों पिकअप में सवार होकर इस नशे की खेप को जिला से बाहर ले जाने की तैयारी में थे। शनिवार सुबह पुलिस ने जो है पिकअप को तलाशी के लिए रोका तो युवकों से नशे की खेप बरामद हुई। पुलिस ने दोनों आरोपियों के खिलाफ एनडीपीएस एक्ट के तहत मामला दर्ज किया है। अगली न्यूज़ आपकी कि गोपालपुर में चिड़ियाघर के सामने पहाड़ी से टकराई कार, सवार घायल, ओवर स्पीड से हुआ हादसा। तो गोपालपुर कांगड़ा के गोपालपुर चिड़ियाघर के साथ लगती पहाड़ी से शनिवार को एक कार टकरा गई। हादसे में कार सवार बाल बाल बच गए और कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। बताया जा रहा है कि कार सवार पालमपुर से डाड की ओर आ रहे थे कि अचानक गोपालपुर चिड़ियाघर के साथ लगती पहाड़ी से जो है जोरदार धमाके के साथ कार टकरा गई। हादसे के कारण ओवर स्पीड जो है माना जा रहा है। हादसे में कार सवारों को चोटें आई हैं और गाड़ी को भी काफ़ी नुकसान हुआ है। अगली न्यूज़ आपकी कि ज्वाली में कोर्ट कॉम्प्लेक्स के पास आम के पेड़ से लटका युवक, पुलिस ने कब्जे में ली लाश। तो पुलिस थाना ज्वाली के अधीन 50 वर्षीय व्यक्ति द्वारा फंदा लगाकर अपनी लीला समाप्त करने का मामला प्र, प्रकाश में आया है। मृतक की पहचान यशपाल सिंह पुत्र गंदीप सिंह निवासी कहरियां के रूप में हुई है। जानकारी के अनुसार यशपाल सिंह शुक्रवार देर रात देर सायं घर से निकला था तथा देर रात तक घर नहीं लौटा तो उसकी तलाश शुरू की गई। शनिवार को कोर्ट कॉम्प्लेक्स के नज़दीक आम के पेड़ से लटका उसका शव मिला। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना मृतक का हैप्पी क्लब ने किया अंतिम संस्कार। भोरंज उपमंडल के पिदड़ता में हुई थी बुजुर्ग की मौत। तो उपमंडल भोरंज के अंतर्गत कोरोना से निरंतर मौत होने का सिलसिला जारी है। इससे लोगों में कोरोना के प्रति खौफ बढ़ता जा रहा है। पिदड़ता की कोरोना पॉजिटिव मृत महिला को जो है हैप्पी क्लब धमरोल ने के सदस्य ने अंतिम संस्कार कर दिया। अगली न्यूज़ आपकी कि अभिनेत्री रुबीना दिलैक कोरोना पॉजिटिव, परिजनों व फैंस ने की स्वास्थ्य लाभ की कामना। अगली न्यूज़ आपकी कि दुकान से घर लौट रहा था बुजुर्ग, रास्ते में हो गया दर्दनाक हादसा। तो चंबा से न्यूज़ है कि चंबा जिले के सरू में ढांक से गिरने से एक बुजुर्ग की मौत हो गई। व्यक्ति की पहचान दुनीचंद सत्तर वर्षीय पुत्र पुरुषोत्तम निवासी गांव सरू के रूप में हुई है। शुक्रवार को दुनीचंद जो है घर से दुकान की तरफ गया था। शाम करीब चार बजे दुकान से घर की तरफ लौट रहा था तो रास्ते में अचानक उसका पैर जो है फिसल गया और वह ढांक से गिर गया। इसके चलते उसकी वह बुरी तरह से जख्मी हो गया। किसी ने उसे वहां अचेत अवस्था में देखा पड़े पड़े देखा तो इसकी सूचना परिजनों को दी। सूचना मिलते ही परिजन मौके पर पहुंचे और उसे उपचार के लिए मेडिकल कॉलेज चंबा पहुंचाया। यहां पर चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया।
अगली न्यूज़ आपकी कि प्रशासन को सूचना दिए बिना कोरोना से मृत बाबा को दे दी समाधि, चौदह पर एफआईआर। तो सोलन से न्यूज़ है कि हिमाचल के जिला सोलन के अर्की में कोरोना के चलते दम तोड़ने वाले एक बाबा को जो है प्रशासन को बिना सूचना दिए समाधि दे दी गई। इसके, इसमें जो है कोविड नाइन्टीन अंतिम संस्कार प्रोटोकॉल की अवहेलना के चलते चौदह लोगों के खिलाफ जो है आपदा प्रबंधन एक्ट 2005 के प्रावधानों के तहत जो है मामला दर्ज किया गया। तो दोस्तों ये थी आज एक मई 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज शाम पाँच बजे की सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।